हिमाचिल भाजपा कारेकार्णी की वैठक शिमला में चल रही है जिसमें कई प्रस्ताप पारिद के गए हैं 25 स्तंबर तक पूर प्रधान मंतरी अटल जी का श्रधानजली कारेकरम रहेगा 23 से आईश्मान भारत कारेकरम शुरू किया जाएगा 25 स्तंबर को पंडित दीन द्याल जनम दीन मनाया जाएगा 26, 23, 28 को अभ्यार स्वर्ग आयोजित किया जाएंगे 29 स्तंबर को सर्जिकल स्ट्राइक के उपलक्ष पर शौरे दीपस मनाया जाएगा 2 अक्टूवर से गांधी जनती मनायी जाएगी वो पूरा माह कारेकरम किया जाएंगे अगामी लोग सब चुनाप के लिए अभ्यास वर्ग भी अक्टूवर माह में आयोजित किया जाएंगे 31 अक्टूवर को लोग पुष वले भाई के प्रतिमा का अनवरन गुजरात में पीएम मोदी द्वारा किया जाएगा इस मोखे पर देश भर में रन फॉर यूनिटे का भी अयोजिन किया जाएगा रंधिर शर्मा ने हिमाचल कॉंग्रेस पर जमकर निसाना साधा और कहा कि हिमाचल प्रदेश को कॉंग्रेस आपसी गुटवाजी में उलजी हुई है इस गुटवाजी में नई प्रभारी के आजाने से और ब्रीधी हुई है कॉंग्रेस निताओं के व्यान तथे हीन और अधार हीन होते हैं रंधिर शर्मा ने बताया कि कॉंग्रेस पार्टी केंदर सरकार के खिलाफ दुषपरचार कर रही है जिससे कुछ भी होने वाला नहीं है कॉंग्रेस राष्ट्री अध्यक्ष राहुल गांदी हासे का पातर बन गए है जबकि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की देश विदेश में ख्याती हो रही है जिससे घबराकर कॉंग्रेस पार्टी ने अपनी हार सरकार किर ली है परिणाम सब रूप कॉंग्रेस उंदलों से भी गटवंदन कर रही है जो कभी कॉंग्रेस की बिरोधी रही है कॉंग्रेस पार्टी ना नेता है ना नीती है इसलिए हिमाचल की चारों सीटों के साथ भाशवा ही मोदी के नरे तरित्तम में सरकार बनाएगी आने वाले समय में आयुशमान भारत योजना हमारी केंदर सरकार शुरू कर रही है जिससे दस क्रोड परिवारों को पांच लाग का स्वास्था कवरेज मिलेगा पचास क्रोड लोग उससे लाबान वित होंगे उसके लिए सरकार का धन्यवाद किया गया है और इस प्रस्ताव में कॉंग्रेस पर आरोप लगाया गया है कि हमारी सरकारों की उपलब्दियों को देखकर कॉंग्रेसी नेता बौखला गए है चाहे वो रास्तियस्तर के चाहे वो प्रदेश के नेता है बौखलाहाट में तथ्याहीन अधार हीन बियानबाजी कर रहे है कोई मुद्दा उनके पास नहीं है कोई वी विशे आज तक प्रमान के सहित वो नेता उठा नहीं पाए है कॉंग्रेस पार्टी के रास्तिया ध्यक्ष अपनी तथ्याहीन बियानबाजी के कारण और अपने सदन के अंदर और बाहर नाटकिया भ्यावार के कारण आज जनता के बीच हास्या का पात्तर बने हुई कॉंग्रेस ने निरेंदर मोदी जी के व्यक्तित्तव और कर्तित्तव से घवरा कर अपनी हार सविकार कर ली है इसलिए उन्होंने अन्या विवक्षी दलों के साथ गठबंदन करने का प्रयाश शुरू किया है प्रंतूस गठबंदन का ना कोई सरमान्या नेता है ना कोई सरमान्या निती एंस्टार निउस के लिए शिमला से योगराश श्यर्मा की रिप्राइब